नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। कहा जाता है उत्तम जनाः आरब्धम न परित्यजन्ति, मतलब अगर एक बार चालू कर दिया है काम तो मुकाम तक पहुंचा कर ही दम लीजिएगा। यही होता है उत्तम जन का या एक श्रेष्ठ मनुष्य का सबसे बड़ा धर्म और सबसे बड़ा कर्म। चालू किया है तो समाप्त करके रहेंगे। आइए चालू करते हैं आज का सेशन। स्टे पॉजिटिव में अपने पॉजिटिविटी लिया और देखते हैं आज हमें क्या पढ़ना चाहिए था। पहला जियोफिजिकल फिनोमेना से फिर से खबर जो लगातार बनी हुई है तीन चार दिन से वो यही है, Michaung makes landfall in Andhra Pradesh, wreaks havoc there. और जब कोई भी साइक्लोन पानी से उठकर लैंड की तरफ आता है तो एक तो तय है कि अब ये खत्म होने वाला है, क्योंकि साइक्लोन का जो फ्यूल है वो ह्यूमिडिटी है, मॉइस्चर है, पानी का कंडेंसेशन है, कन्वेक्शन है, ये सब खत्म हो जाएगा और तब ये साइक्लोन भी अपना धीरे धीरे डिसिपेट हो जाएगा। पर जितना देर भी ये रहेगा पानी खींचा चला जाएगा लैंड की तरफ, तो लैंड पे बाढ़ आएगी जो कि आई है, पानी अंदर तक आ चुका है, टाइड्स बहुत ऊपर तक आ चुके हैं और तेज हवा थी, नब्बे से सौ किलोमीटर पर आवर की हवा थी और बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर लॉस हुए हैं, लाइफ का लॉस हुआ है मिचोंग के कारण। पर हालाँकि साइक्लोन प्रिपेयर्डनेस हमारा स्ट्रांग रहा है, इसीलिए बहुत बड़ी जो बर्बादी हम लोग पहले देखते थे अब वो नहीं देखते हैं। लोग अब सतर्क हैं और सावधान भी हैं ऐसी कोई भी चीज अगर आती है तो। मिचोंग, ये नाम आपको पता ही है किसने दिया है, किसने दिया है साइक्लोन का नाम, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिचोंग नाम किसने दिया है कमेंट करके बताइएगा। Glacier shrank one metre a year in a decade, WMO। एक मीटर से ग्लेशियर श्रिंक किया है पूरे, अगर डिकेड में देखिए तो पर ईयर एक मीटर से श्रिंक किया है, ये बात बोल रहा है डब्ल्यूएमओ। इस रिपोर्ट ने यह भी बताया कि जो आपके दो हज़ार ग्यारह से बीस का पीरियड रहा है वो थोड़ा कम खतरनाक रहा है as compare to the previous decade. इस रिपोर्ट ने हमें यह भी बताया है कि ओजोन होल जो दिख रहा था वो भी कम हुआ है, इस पिछले डिकेड में एक ठीक-ठाक रिकवरी दिखी है ओजोन होल की। मतलब फाइनेंसेस भी कुछ ना कुछ मिलते गए हैं, हालाँकि ये फाइनेंस अभी सात गुना बढ़ेंगे तब जाकर देशों को मदद मिल पाएगी, पर फिर भी चीजें ठीक-ठाक तौर पर हो रही हैं। इसको बस हमें अग्रेसिव फॉर्म में करना है, यही डब्ल्यूएमओ का कथन था। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, हम आपको एक जल्दी से एक चीज बताना चाहते हैं जो आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, गौर से सुनिएगा। द इंपॉर्टेंट थिंग वाज, हमारे पास एक स्कॉलरशिप टेस्ट हो रहा है और इस स्कॉलरशिप टेस्ट अगर आप सीरियस एस्पिरेंट है तो आपको देखकर मानना है। सत्रह दिसंबर ग्यारह बजे, चुपचाप नीचे देखिए डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उस पर अभी क्लिक करिए, जाके वहाँ रजिस्टर करिए और उधर आप दे दीजिए CMC कोड। उस कोड से आपका जो मैपिंग होगा हमसे हो जाएगा, पता चलेगा कि आपका कितना स्कोर आता है। अगर आप सीरियस है तो आपको जरूर ये देना चाहिए, जीतने को बहुत कुछ है। You can win a laptop, MacBook, day with bureaucrat, plus test series, plus confirm scholarship. अगर आप बढ़िया परफॉर्म करते हैं तो स्कॉलरशिप मिलेगा ही मिलेगा आपको। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बाद में आप ढूंढेंगे कि सर कुछ स्कॉलरशिप हो जाए, कुछ ऑफर मिल जाए, ये सबसे बढ़िया चांस है टू गेट द स्कॉलरशिप। अभी रजिस्टर कर लीजिए, you can get lot of things here.
चलिए आइए, हम लोग थे इस पे कि ग्लेशियर श्रैंक। अगला था global stock draft calls for phasing out the fossil fuel. Climate change की बात आ रही है कि फेज आउट कर दो फॉसिल फ्यूल को, एक स्ट्रक्चर्ड मैनर में फेज आउट करो। और अभी एक ड्राफ्ट बन रहा है, एक हफ्ता निकल चुका है निगोशिएशन का, अगला हफ्ता चालू है, देखते हैं कि क्या कंफर्म होके आता है। पर स्वाभाविक सी बात है कि यहाँ पे यूएई और दुबई में जहाँ पे ये हो रहा है वो खुद पेट्रो स्टेट है और वहाँ पे वो इतना उतारू है कि हाँ फॉसिल फ्यूल को फेज आउट करना है, कैसे करना देखना बाकी है। बैंकिंग में banks write off 10 lakh crore, recover 7 lakh crore in 5 years. I must tell you a very important point here. Loan write off करना, लोन वेव ऑफ करने में फर्क है। लोन वेव ऑफ करने का मतलब होता है मैंने माफ कर दिया, आपका लोन मुझे नहीं चाहिए, वापस रखो। राइट ऑफ का मतलब है मैं अपने अकाउंट बुक से इस एनुअल स्टेटमेंट में, इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट ईयर में हटा रहा हूँ, पर ये मैं आपसे वसूलूँगा क्योंकि मैं इसको लीगल करने जा रहा हूँ। तो भले ही वो 2 साल पुराना हो, 3 साल पुराना, मैंने अपने अकाउंट बुक से हटा दिया ताकि मेरे अकाउंट बुक को थोड़ी शांति मिले, बहुत ज्यादा लॉस ना दिखे। पर मैं इसको लूँगा आपसे जरूर, और वो लूँगा कब, हो सकता है साल, 2 साल, 3 साल लग गया। तो 5 साल में देखा गया 7 लाख करोड़ तो आते हैं, पर 10 लाख करोड़ राइट ऑफ भी किए गए हैं। तो ये बस स्टेटमेंट को अच्छा दिखाने के लिए किया जाता है, माफी नहीं मिली है, वेव ऑफ में माफी हो जाती है लोन की। India will not be bound by curbs on energy use, ये आपको ऑलरेडी हमने बता रखा था कि किसी ऐसी चीज पे नहीं किया है जो हमें मैंडेट करे कि आपको ये करना ही करना है, हमने किसी भी ऐसी चीज पे साइन नहीं किया है। Israel strikes Khan Yunis in a bloody new phase of war. I must tell you, वापस से इजराइल ने बमबारी चालू कर दी है। खान यूनिस साउथ की तरफ आता है। आप अगर गाजा को देखेंगे तो नॉर्दर्न गाजा स्ट्रिप, फिर आपका खान यूनिस आता है, जहाँ पे लोग कैंप्स में रह रहे हैं, उनके ऊपर बमबारी फिर से चालू कर दी गई है। लोकेशन के माध्यम से हमें समझना होगा कि ये कहाँ है। और अगला न्यूज था बड़ा important, INC, this is your intergovernmental negotiating committee जो यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंट असेंबली के तहत बनी, और इसने प्लास्टिक पॉल्यूशन को बिल्कुल खत्म करने की बात की है। इसने फिलहाल बात की है कि एक लीगल बाइंडिंग ट्रीटी बना रहे हैं और अगर वो साइन कर रहे हैं लोग तो उन पे लीगली बाउंड होगा कि वो प्लास्टिक का पॉल्यूशन बस बंद करें, खत्म करें, प्रोडक्शन और उसका ट्रेड इधर उधर करना सब बंद करेंगे। बड़ा इंपॉर्टेंट चल रहा है, जीरो ड्राफ्ट नाम है। और आइए हम लोग देखेंगे इसमें, अभी यूपीएससी अनस्टॉपेबल चैनल पे आपसे मुलाकात होगी, वहाँ देखेंगे कि आखिर इसमें क्या है, कैसे है, क्यों है, तब आपको और आनंद आएगा। मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। और आपको बता दें, निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। आपको बस निरंतर रहना है, सफलता मिलेगी। और जैसा कि आपको बताया, इसमें जरूर भाग लेना है, 40 करोड़ का स्कॉलरशिप पूल है, जुड़ जाइएगा और बहुत बेहतरीन टीचर से आपको पढ़ने का मौका मिलेगा। जय हिंद, आप सभी का दिन शुभ हो, टेक केयर।